हलो मैं हूँ रेखायाद और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई जरा आप सोचिए कि सुबा उठकर हुरश होने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है क्योंकि कुछ लोग सुबा उठने के बाद चाय या कॉफी लेना पसंद करते हैं तो वहीं दूसरी तलब कुछ लोग सिधा नाश्ता करना पसंद करते हैं साथे कुछ लोग हेल्थ कॉंशेस होते हैं जो सुबा उठने के बाद सबसे पहले गर्म पानी और शहद लेते हैं या फिर कोई भी नाश्रोल ड्रिंक पीते हैं सुबा सुबा खाली पेट हमें क्या करना चाहिए इसके लिए हर किसी का अपना एक नजरिया है लेकिन हम में से अधिकतर लोग ऐसे हैं जो सुबा उठकर घी पीना पसंद नहीं करेंगे लेकिन कई सारे रिसर्च और खास तोर पर हमारे अईरवेद के अनुसार सुबा खाली पेट नाश्ते से पहले घी का सेवन आपको ढेर सारे लाब देता है तो आए आज हम जानते हैं कि खाली पेट घी पीने से आपको क्या-क्या लाब हो सकते हैं आईरवेद के अनुसार घीर शरीर के सभी कोशिकाओं को मजबूती देने का काम करता है। इसलिए इसे रासा भी कहा जाता है। आपको बता दे कि रासा एक तरह का न्यूट्रेंट से जिसका अगर खाली पेट सेवन किया जाए तो ये आपके शरीर की कोशिकाओं का पालन प खाराता है और वो हेल्दी होती है। घी आपके स्किन के नाच्रल नमी को बनाए रखता है और इसे ड्राय होने से भी बचाता है। सुबा खाली पेट घी का सेवन करने से आपको जोडों में दर्द और गठिया आदी की समस्या नहीं होती है क्योंकि घी एक नाच्रल पेट इस्तमाल करते हैं तो आपके दिमाग के कोशिकाएं एक्टिव होती हैं और नर्व भी प्रेरित होती हैं जिसकी वजह से आपकी मेमुरी और सीखनी के शमता आदी बढ़ती है। इसके सेवन से आपको अल्जाइमर जैसी बिमारी होने की संभावना कम हो जाती है। ल आपका वजन भी कम होगा। सबसे पहले सुबा खाली पेट घी का सेवन करने से आपके बाल भी हल्दी रहते हैं क्यूंकि इन्हें पूरे नियूट्रेंट्स मिलते हैं। इससे आपके बाल मुलायम, चमकदार और यहां तक की उनका ज़रना भी बंद हो जाता है। ऐसे लो को प्रभावित नहीं करता जिन्हें दूद से बनी चीजों से दिक्कत होती है। यानि जिन्हें लेक्टोस इंटॉलरेंस है। वहीं आपको बता दे कि घी में आंटी कांसर गुण होते हैं जो आपके शरीर में कांसर सेल्स को बढ़ने से और इससे होने वाले परिशानियो से बचाते हैं। तो सुबा खाली पेट घी का सेवन करें ये आपको धेरोग पायदे देगा। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही जानकारी के लिए देखते रहें बोल्ड स्काई और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।